अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के हैशटैग थ्री वीडियो में। और आज के इस वीडियो में भी मैं आप लोगों को चार चैप्टर यानी कि नौ से लेकर बारह चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कराऊंगी, जो कि आप लोगों के आने वाले एग्जाम में पूछने की संभावना है। हैशटैग वन के वीडियो में मैं आप लोगों को चार चैप्टर यानी कि एक से लेकर चार चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कराई थी, यानी कि V V I objective question को कराई थी। और फिर हैशटैग टू के वीडियो में भी मैं आप लोग को चार ही चैप्टर का कराई थी, जो कि पाँच से लेकर आठ चैप्टर तक था, ठीक है। और ये जो है ये हैशटैग थ्री वीडियो है और इसमें मैं नौ से लेकर बारह चैप्टर का यानी कि चार चैप्टर का VVI objective question यानी कि very very important objective question को कराने जा रही हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को ध्यान से देखते चलिएगा और समझते चलिएगा, लेकिन उससे पहले लाइक शेयर वगैरह कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए अब बिना देर के वीडियो की शुरुआत करते हैं। सारे क्वेश्चन आंसर को एक एक कर कर देखते चलिएगा और समझते चलिएगा और याद करते चलिएगा। चलिए
तो ध्यान दीजिए यहाँ पर देखिए, सबसे पहला सवाल है कि लुत्फुर रहमान की पैदाइश कब हुई, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में लुत्फुर रहमान की पैदाइश हुई थी। देखिए दूसरा सवाल है, लुत्फुर रहमान किस पार्टी के एमएलए रहे? लुत्फुर रहमान किस पार्टी के एमएलए रहे? तो वो था राजद पार्टी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एक बार पूछा जा चुका है, इसीलिए इसको भी अपने माइंड में फिट कर लीजिएगा, ठीक है। VVI है ये भी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये सवाल नंबर तीन है कि ड्रामा की तकमील का लाजमी अंसुर क्या है? तो वो है स्टेज। ड्रामा को दिखाने के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है? स्टेज है। स्टेज के बिना आप ड्रामा दिखा ही नहीं सकते हैं, तो लाजमी अंसुर स्टेज है। चलिए आगे बढ़िए। सवाल नंबर चार है कि लुत्फुर रहमान का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है? यानी कि लुत्फुर रहमान का कौन सा मजमून, कौन सा निबंध ए से आप लोगों के बुक में है? तो वो है उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हशर, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का right answer option number B. आगे बढ़िए, सवाल नंबर पाँच है कि लुत्फुर रहमान के वालिद का नाम क्या था? तो लुत्फुर रहमान के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था अब्दुल गफूर। ये भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो इसको भी मैं VVI लगा दे रही हूँ, इसको अभी के अभी माइंड में फिट कर लीजिए। जो जो मैं बोल दे रही हूँ VVI है, यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, उसको अभी के अभी माइंड में फिट कर लीजिए और फिर बाकी सभी क्वेश्चन को भी पीछे से याद करते चलिए, ठीक है। तो चलिए ये सारा का सारा जितना मैं क्वेश्चन करा रही हूँ ये मत भूलिएगा कि मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ये आप लोगों के एग्जाम में आने की संभावना है। इसीलिए सारे क्वेश्चन को, जिसको मैं VVI बोल रही हूँ उसको भी और जिसको मैं नहीं बोल रही हूँ उसको भी, सारे क्वेश्चन को आप लोगों को माइंड में फिट करते चलना है। एक भी क्वेश्चन को आप लोगों को छोड़ना नहीं है, सभी को याद कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला सवाल है सवाल नंबर छः कि आगा हशर के किसी एक ड्रामा का नाम लिखिए।
आगा हशर का कोई एक ड्रामा का नाम बता देना है, तो वो क्या है? ऑप्शन नंबर ए रुस्तम व सोहराब। ठीक है, आगे बढ़िए, अगला सवाल है सवाल नंबर सेवन कि नज़ीर अहमद की पैदाइश यूपी के किस ज़िले में हुई है? ठीक है, नज़ीर अहमद की पैदाइश यानी कि उनका जन्म यूपी के किस ज़िले में, किस डिस्ट्रिक्ट में हुई है? ये भी V V I important, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये कितना बार पूछा जा चुका है, तो आप लोग अपने से भी बताने की कोशिश कीजिए। तो ज़रा नज़ीर अहमद की पैदाइश यूपी के किस ज़िले में हुई है यानी कि किस डिस्ट्रिक्ट में हुई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि बिजनौर। ठीक है, और ये मत भूलिएगा कि एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। चलिए आगे बढ़िए। सवाल नंबर आठ है कि फहमीदा नसूह की क्या थी? तो फहमीदा जो थी वह नसूह की बीवी थी, और यहाँ पर मैं बता दूं कि हमीदा भी थी, वो नसूह की बेटी थी। ठीक है, चैप्टर का क्या नाम है? फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू। ठीक है, तो फहमीदा नसूह की बीवी रहती है और हमीदा नसूह की बेटी रहती है, और माँ बेटी में उस चैप्टर में क्या होती है? गुफ्तगू होती है, कन्वर्सेशन होता है। ठीक है, तो ये मतलब ज़रूर नहीं है कि इस तरह से सवाल पूछेगा कि फहमीदा नसूह की क्या थी, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि हमीदा नसूह की क्या थी। तो मैं यहाँ पर दोनों आप लोगों को चीज़ बता दी कि फहमीदा नसूह की बीवी और हमीदा नसूह की बेटी। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। अगला सवाल है तो अब्दुल नसूह किसका नाविल है? तो वो है नज़ीर अहमद का, नज़ीर अहमद का ये नाविल है। चलिए आगे सवाल देखिए, अगला सवाल है सवाल नंबर दस कि नज़ीर अहमद के पहले नावल का नाम क्या है? नज़ीर अहमद के सबसे पहला नावल का क्या नाम है? तो वो है मिरातुल उरूस। ये याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। चलिए अगला सवाल है सवाल नंबर इलेवन कि नज़ीर अहमद ने किसकी तालीम व तरबियत के लिए नावल लिखे? नज़ीर अहमद जो है किसकी तालीम व तरबियत के लिए नावल लिखे थे? तो वो बेटियों के लिए लिखे थे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर बेटों के लिए भी लिखा है और बेटियों के लिए भी लिखा है, तो अगर आप मतलब यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाता है स्टूडेंट को, वो गलती से बेटों पर मार देते हैं। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान से देख कर लगाइएगा कि कहाँ बेटा लिखा है और कहाँ बेटियाँ लिखी है, लिखा गया है। देखिए यहाँ पर बेटों के लिए ऐसा लग रहा है कि ये बेटियों लिखा गया है, तो ये गलत हो जाएगा अगर आप लोग इस पर टिक लगाएंगे तो। ये होगा इसका राइट आंसर बेटियों के लिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। अगला सवाल है नज़ीर अहमद का इंतकाल कब हुआ? नज़ीर अहमद की मौत, उनका इंतकाल कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ दस, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है गालिब की पैदाइश कब हुई? तो गालिब की पैदाइश हुई थी सत्रह सौ संतानवे ईस्वी को। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अभी के अभी माइंड में फिट कर लीजिए, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। चलिए आगे बढ़िए। सवाल नंबर फोर्टीन है कि मिर्ज़ा गालिब किस शहर में पैदा हुए? तो मिर्ज़ा गालिब जो है वो आगरा में पैदा हुए थे। ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट है, हो सकता है कि एग्ज़ाम में पूछ दे। चलिए आगे बढ़िए फटाफट। सवाल नंबर फिफ्टीन है कि मिर्ज़ा गालिब के वालिद का नाम क्या था? तो मिर्ज़ा गालिब के वालिद यानी कि उनके पिता का नाम था अब्दुल्ला बेग।
चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल है सवाल नंबर 16 कि ख़ुतूत गालिब के एक मजमुए का नाम लिखें। यहाँ पर गालिब के ख़तूत का यानी कि उनके लेटर के, ए, लेटर के बुक का नाम बताना है, ख़तूत का, अ, किताब का नाम बताना है, उनका कोई एक गालिब के कोई ख़त के किताब का नाम बता देना है। तो इनमें से बताइए कौन है? इनमें से है ऊद हिंदी, option number C right answer हो जाएगा। ऊद हिंदी नाम का ये जो किताब है ये ख़त का किताब है जो गालिब ने लिखा है, मिर्ज़ा गालिब ने। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल है कि शामिल निसाब ख़त में गालिब ने किसको मुखातिब किया है? जो आप लोगों के बुक में गालिब का ख़तूत पढ़ना है उस ख़त को जो है मिर्ज़ा गालिब किसके लिए लिखे हैं, किसको मुखातिब किए हैं? तो वो थे, वो है करामत हुसैन। ये हो गया आप लोगों का answer, option number A right answer हो जाएगा। आगे देखिए अगला सवाल, सवाल नंबर 18 है कि मैंने वह अंदाज़ ईजाद किया कि मरा-, मुरासला को मुकालमा बना दिया, यह कौल किसका है? ये किसने कहा है कि मैंने वह अंदाज़ ईजाद किया है कि मरास-, मुरासला को मुकालमा बना दिया है? तो ये मिर्ज़ा गालिब ने कहा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए, ये भी इम्पोर्टेंट है, इसको माइंड में फिट कर लीजिए अभी के अभी। आगे देखिए अगला सवाल है सवाल नंबर 19 कि गालिब का मज़ार कहाँ है? ठीक है, गालिब का मज़ार कहाँ है? तो वो है, आप लोग अपने से भी लगाने की कोशिश कीजिए, अपने से जवाब देंगे तो आप लोगों को मालूम चलेगा कि आप लोग कितना तैयारी किए हैं, क्योंकि एग्ज़ाम तो आप लोगों का बहुत नज़दीक है, तो इसके हिसाब से अगर आप लोग खुद से लगाएंगे तो और बेहतर होगा आप लोगों के लिए, आप लोगों को मालूम चलेगा कि हाँ मैं कितना तैयारी किया हूँ या फिर की हूँ। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गालिब का मज़ार है दिल्ली में, ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़िए, सवाल नंबर 20 है कि गालिब के ख़तूत के किसी एक मजमुआ का नाम क्या है? गालिब के ख़त का कोई एक किताब का नाम बता देना है। तो देखिए यहाँ पर वही सवाल पूछा गया था, एक मिनट, हाँ हाँ यहाँ पर देखिए, यहाँ पर था गुबार खातिर, मकातीब मेहदी और ऊद हिंदी और मकातीब सर सैयद। तो इसमें से राइट आंसर क्या हो गया था? इसमें से राइट आंसर हो गया था ऊद हिंदी। लेकिन अब यहाँ पर पूछा है, वही सवाल पूछा है कि गालिब के ख़त का, अ, कोई एक किताब का नाम बता देना है। तो इसमें है अब ऑप्शन में उर्दू मुअल्ला, मुअय्यार अक़ीदत, ज़वाए अक़ीदत और कोई नहीं। तो इसमें से राइट आंसर हो जाएगा कौन सा, आप लोग बताइए तो ज़रा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उर्दू मुअल्ला। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का राइट आंसर। चलिए आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है सवाल नंबर 21 कि गालिब ने कितने ख़तूत लिखे? तो गालिब जो है मिर्ज़ा गालिब वो टोटल नौ सौ, नाइन हंड्रेड ख़तूत लिखे थे, लेटर लिखे हैं। ठीक है, चलिए फटाफट आगे बढ़िए। सवाल नंबर 22 है कि आर्यभट्ट की पैदाइश कहाँ हुई? तो आर्यभट्ट की पैदाइश हुई थी बिहार में।
अगला सवाल कि आर्यभट्ट ने अपना तजर्बागाह कहाँ कायम किया, अपना रिसर्च सेंटर जो है आर्यभट्ट ने कहाँ कायम किया, कहाँ खोला, कहाँ स्थापित किए थे? तो वो था तरेगना में। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। सवाल नंबर ट्वेंटी फोर है कि आर्यभट्ट का ताल्लुक़ किस दौर से था? तो वो था गुप्त अहद, गुप्त दौर से आर्यभट्ट का ताल्लुक़ था। अगला सवाल है कि आर्यभट्ट ने किस साइंसदां की रहनुमाई की थी, किस मतलब साइंसदां को मतलब वो हेल्प किए थे? तो वो था, वो थे पाइथागोरस। ठीक है, अगला सवाल है सवाल नंबर ट्वेंटी सिक्स कि हिंदुस्तान में गुप्त दौर को कैसा दौर कहा जाता है? तो हिंदुस्तान में गुप्त दौर को यानी कि चंद्रगुप्त मौर्य के दौर को सुनहरा दौर कहा जाता है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का आंसर।
तो ये था आप लोगों का चार चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट Objective Question, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख भी लिए और समझ भी गए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं और लाइक शेयर वगैरह तो आप लोग कर ही दिए होंगे। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।